Hello students, good morning, as you all know, today is our math turn, so get ready for this, today we will know about pattern, आज हम क्या जानेंगे, आज हम पैटर्न के बारे में जानेंगे, ओके, कितनी टाइप्स के पैटर्न होते हैं, कैसे कैसे पैटर्न होते हैं, यह जानेंगे, चलिए, तो शुरू करते हैं, complete the pattern, अब यह जो नीचे कुछ पैटर्न दिख र बना हुआ है, यह जो शेप है, इसे क्या कहते हैं, square, ओके, यह है square, फिर यह क्या है, triangle, एक square है, फिर triangle है, फिर उसके बाद फिर से square है, फिर क्या है, ट्रैंगल है, उसके बाद फिर से square है, तो उसके बाद हम क्या बनाएंगे है, triangle, ओके, एक square, एक triangle, फिर से square, फिर triangle, फिर नीचे क्या है नीचे फिर से square है फिर है circle फिर क्या है square है फिर है circle उसके बाद फिर से square फिर से circle तो उसके बाद हम क्या बनाएंगे फिर से हम बनाएंगे square, उसके बाद क्या बनाएंगे circle, तो हमारी दो patterns पूरे हो गए, फिर आईए नीचे देखते हैं, फिर क्या है, फिर है plus, फिर प्लस है, फिर उसके बाद कौन सा sign है, ये multiply का sign है, तो multiply, फिर से plus, फिर से multiply, then again plus, then हम क्या draw करेंगे, हम क्या करेंगे, multiply, then उ हमारा ये तीसरा pattern फेर पुरा हो गया, फिर है, subtraction का sign है, ना, horizontal line है, तो, sleeping line, फिर oval ये कौन सा shape है? And then again, «oval», फिर से sleeping line, and then again oval विर लिग क्या बनाएंगे, sleeping line, उसके बाद फिर से oval, तो हमारा ये चौता shape pattern पूरा हो गया, चार pattern पूरे हो गया है, फिर सब से last में क्या है सबसे last pattern है हमारा 2 circle है okay फिर है plus फिर 2 circles then again plus then again two circles then we will draw plus then two circles okay तो यह हमारा pattern पूरा हो गया न है आपको इसी तरह ही के से अपनी book में fill करके मुझे मेरे number भी सेंट करना okay thank you झाल झाल